प्रोबाइटिक्स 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 काम करता है उसके सीवाय बी और कई बैक्टेरिया होते हैं जैसे कि आसीडोफिलस, लैक्टोबैसिलस, लैक्टोबैसिलस कैसे ही, बिफिडो बैक्टेरियम, बिफिडम एटसेक्टरा तो ऐसे कई सारे बैक्टेरियास दूद में प्रेजेंट होते हैं और यह जो बैक्टेरिया है इनका काम क्या है इसका फंक्षिन हम देखेंगे इसका फंक्षिन है इनका काम होता है और डिक्रीशन के लिए हामफुल होते है उनके नंबर कम करना और जो भी यूसफुल होते है उनके नंबर बढ़ाना यह प्रोबाटिक्स का फंक्षिन होता है अभी यह जो प्रोबाटिक्स है उसके कौनसे कौनसे प्रोडक्ट है वो हमें देखना है प्रोबाटिक्स प्रोडक्ट्स आर अवेलेबल इन वेरियस फॉर्म्स लैक योगर्ट, केफीर, सौरकाउत, डार्क चॉकलेट, मीसो सूप, पिकल, ओल, कौन सीरप, आर्टिफिश ब्लू क्रीन अलगे एट्सेक्टरा तो इस तरह से यह प्रोबाटिक्स उनका फंक्शन हमने देख लिया अभी यहां पर एक क्वेश्चन दिया गया है वाइद प्रोबाटिक्स है जो प्रोबाटिक्स है यह क्या करते हैं इस प्रोडक्ट्स फॉर्म्स ऑफ यूसफुल मा प्रोबिक्स तो यह क्या क्या करते हैं इस तब स्कॉक्ट्रोब्स यहां पर हमने दीखा था की जो फ्रोबी यूसफुल माइक्रोब्स है अनकी बढ़ाते हैं अण control other microbes and their activities जो दुसरे microbes है उसकी activity पे भी ये control करते हैं, improve resistance and lower the ill effects, यह हमने यहाँ पर देखा था कि यह जो harmful bacterias है, harmful microbes है उनके number वो कम करते हैं, तो यहाँ पर हमने देख लिया improve resistance and lower the ill effects makes the microbes active, improve the resistance and lower the ill effect of harmful substances form during the metabolic activities, तो हमारे body में जो भी metabolic activities होती रहती है वो metabolic activities के during, जो भी harmful products अपने body में बनते हैं, उसके ill effects से body को बचाने का काम यह probiotics करते हैं, इसलिए recent days में यह probiotics को बहुत जादा importance दिया गया है और भी एक function है, useful microbes becomes inactive due to antibiotics probiotics makes them active again अपने body के लिए जो भी useful bacteria है वो कभी-कभी antibiotic की वज़े से काम नहीं करते हैं यानि कि वो inactive हो जाते हैं तो उनको फिर से active करने के लिए यह probiotics काम करते हैं यह probiotics हैं, उनका use क्या है? nowadays the probiotics are used for the treatment of a diarrhea diarrhea को treat करने के लिए probiotics का use किया जाता है and treatment of a poultry तो इस तरह से हमने probiotics के बारे में detail में study कर लिया है अब हम bread के बारे में study करने जा रहे हैं bread जो होता है, उसको कैसे बना जाता है? इसकी process यहाँ पर दी गई है bread जो होता है, उसको जो dough है वो बनाने के लिए क्या-क्या करना पड़ता है? सबसे पहले इसमें बेकर्स yeast लेना होता है yeast यह एक टाइप का fungus है तो बेकर्स yeast हमें लेना है उसको water, salt and floor में आड़ करना है अभी यहाँ पर जो floor है वो mainly wheat floor होता है तो यह wheat floor में हमें water, salt and बेकर्स yeast के कुछ drops आड़ करने है और उसका dough बना लेना है अभी यह dough एक बार बन गया तो उसको fermentation के लिए हमें लग देना है यह dough जबी fermentation की process complete होती है तो क्या होता है? कि जो wheat floor है उसके अंदर जो sugar है वो sugar का conversion carbon dioxide and ethanol में हो जाता है तो यह carbon dioxide and ethanol में उसका conversion हो जाने के बाद क्या होता है? कि यह जो carbon dioxide है यह dough से evolved out होने की कोशिश करेगा और उसकी वज़े से क्या होता है? कि यह जो dough है वो rise होता है यानि की full ता है और वो जबी हम bake करते हैं तो वो spongy हो जाता है तो fermentation की process से क्या क्या होता है? carbon dioxide and ethanol बन जाता है किसका sugar का जो sugar wheat flour में present थी और यह carbon dioxide की वज़े से वो dough rise होता है और जबी हम उसको bake करते हैं तो वो spongy होता है अभी हमें टेक्सबुक में देखना है different types of breads are produced from a flour of a cereals मैंने यहाँ पर wheat कहा था हम अलग-अलग cereals का यूज़ करके भी अलग-अलग flavor के bread बना सकते हैं dough is formed by a mixture of a baker's yeast यहाँ पर yeast जो है यह एक fungus है यहाँ पर एक special type का fungus यूज़ किया है जिसका नाम दिया है Saccharomyces cerevis वो ही हमें यूज़ करना है water, salt and the other necessary materials with a flour converted into a carbon dioxide and ethanol dough is rises up to a carbon dioxide and the bread becomes spongy अभी next परा में दिया है compressed yeast is used in a commercial bakery industry जो commercial bakery industry yeast है उसमें mainly compressed yeast यही एक special type का yeast है उसको ही use किया जाता है and domestic purpose के लिए यानि कि हम जो घर में fermentation की process से जो भी food बनाते है उसके लिए dry और a granular form का जो yeast होता है उसको use किया जाता है yeast produced for a commercial use contain a various useful content like a carbohydrate, fats, protein, various vitamins and the minerals due to this the bread and the other product produced with the help of a yeast become nutritive तो यह जो other products है वो fermentation की process की वज़े से और भी जादा nutritive हो जाते है और यह fermentation की process किसकी वज़े से होती है यहाँ पे हमने जो fungus यूज किया था saccharomyces cerevis से उसके वज़े से हो जाती है ingredients like a vinegar, soya sauce and a monosodium glutamate जिसको हम agenomoto गोलते है that are used in presently popular Chinese food are produced by a microbial fermentation तो यहाँ पे कुछ ingredients बताए गया है जिसको हम agenomoto कहते हैं यह सारे ingredients का use करके Chinese food जो आजकल बहुत popular है उसको बना जाता है उसको बनाने के लिए fermentation की process से उनको जाना होता है और यह fermentation करने के लिए यहाँ पे अलग-अलग microorganisms यूज किया जाते है या microbes यूज किया जाते हैं तो सबसे पहले हमें देखना है vinegar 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 को कैसे produce के जाता है vinegar जो होता है उसका test जो है वह sore test होता है यह sore test की वज़े से ही उसको हम food में use करते हैं और इसका function क्या होता है preservation of a food preservation of a food यानि की बहुत सारे जो products है food products होते हैं उनको preserve करने के लिए as a preservative करके हम vinegar का इस्तिमाल कर सकते हैं जिसे की pickle sauce, ketchup, chutneys इसमें vinegar preservative का काम करता है तो इसका function है preservation of a food और इसमें mainly क्या content होते है acetic acid जिसका formula है, जिसका chemical formula है CH3-COOH यह COOH यह acid group है और इसको CH3 attached है तो यह हो गया acetic acid, 4% acetic acid यानि की vinegar यहाँ पर हमें देखना है ethanol and alcohol ethanol and alcohol is obtained by a fermentation of a carbon compound like a fruit juices, maple syrup, sugar, sugar molasses, starch, starch of the roots with the help of the yeast, saccharomyces cerevisin तो यहाँ पर हम देख सकते हैं यह जो ethanol है यह एक type का alcohol है, उसको हमें कैसे मिलाना होता है carbon compound से, अब यहाँ पर हमने जो carbon compound यूज किया है वो carbon compound में हम क्या क्या ले सकते हैं जैसे कि fruit juices ले सकते हैं, maple syrup, sugar molasses, etc. और उनका हमें fermentation करना होता है fermentation के लिए हमें यहाँ यहाँ पर yeast यूज करना है yeast कोई सा, saccharomyces cerevisin इसको हमने, मैंने short form में यहाँ लिख लेया है SC यानि की saccharomyces cerevisin तो यह जो yeast है, उसका यह carbon compound के उपर reaction होने के बाद उसका conversion होता है, ethanol and alcohol में तो यहाँ पर यह जो ethanol बनता है यह ethanol का reaction हमें कुछ bacterial strain के साथ करना होता है अभी यह bacterial strain कौन सी कौन सी है यह bacterial strain है, acetobacter and glucanobacter तो यह acetobacter and glucanobacter के साथ जब इथेनोल की reaction हो जाती है तो microbial degradation होता है microbial degradation यानि की जो microbes है उसके अंदर उनका सडने की process उसमें चालो हो जाती है और उसकी वज़े से यहाँ पर acetic acid form हो जाता है और यहाँ पर acetic acid के साथ और भी कई byproducts तयार हो जाते हैं byproducts form हो जाते हैं बट यह जो acetic acid है उसको हमें separate करने के लिए एक special process के तुरू जाना होता है और वो rarefaction यह rarefaction के process के तुरू यह acetic acid हमें उससे separate करना होता है और उसके बाद में यह जो acetic acid है उसको bleach करना होता है bleach किसके help से करेंगे हम potassium ferocynide यह potassium ferocynide की help से यह acetic acid को bleach किया जाता है उसके बाद में pasteurized किया जाता है pasteurized means उसको एक थिक consistency दी जाती है सबसे last में उसमें sulfur dioxide add किया जाता है यह sulfur dioxide हम बहुत ही कम quantity में यहाँ पे यूज़ करेंगे और उसके बाद में हमें यहाँ पे यह vinegar मिल जाता है अभी हमें soy sauce के बारे में study करना है soy sauce जो होता है वो एक fermentation की process के तुरू बनाया जाता है soy sauce बनाने के लिए क्या-क्या ingredients लगते हैं वो हमें यहाँ पे दिखना है यहाँ पे aspergillus oryze यह एक fungus है जिसको हम fermentation के लिए यूज़ करते हैं तो यह microbes यानि कि ये yeast का नाम है aspergillus oryze को हम fermentation के लिए यूज़ करते हैं और यह fermentation की process हमें किसके उपर करनी होती है floor of wheat और rice और उसके साथ soya bean भी लेते हैं और इसके बाद में जो product हमें मिलता है वो होता है soya sauce तो इस तरह से ये वीडियो में हमने probiotics, bread, vinegar production and soya sauce इनके बारे में study कर लिया है इस वीडियो में अगर आपको कुछ भी doubt है तो please मुझे comment कीजिए ताकि मैं आपके doubt solve कर सकूँ और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो उसे like, share, comment and subscribe जरूर कीजिए तक्यू तक्यू